हेलो बच्चों, welcome to edu mansion. मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं ROUND 1 का Result आ चुका है। Sainik School E Counselling 2023 के लिए आप बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ROUND 1 भरे हुए काफी दिन हो चुके थे, हमें Result का इंतजार था और Result अब आ चुका है। मैं आपको वेबसाइट पर जाकर स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि आपको चेक कैसे करना है कि ROUND 1 का Result क्या रहा है और जो Result है उसके हिसाब से आगे आपको क्या करना है। ये सारी की सारी बातें मैं आपको धीरे धीरे करके समझाता जाऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अभी बहुत सारे डिटेल्स और आने वाले हैं चैनल के ऊपर, क्योंकि E counseling अभी और लंबा प्रोसेस चलेगा। एडमिशन से लेकर बाकी के जो राउंड्स बचे हुए हैं, उन राउंड 2, राउंड 3, राउंड 4, उन सबसे रिलेटेड डेटा आपको इसी चैनल के अंदर मिलेगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बिना किसी टाइम वेस्टेज के अपन शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ। कोई सा भी ब्राउजर खोलिए, आप गूगल क्रोम खोल सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एज खोल सकते हैं, आप चाहें तो सफारी यूज करते होंगे तो वो खोलिए। वहां पर आपको जाके सर्च करना है Sainik School E Counselling, Sainik School E Counselling. जैसे ही Sainik School E Counselling आएगा आप उस पर सर्च करिएगा। यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है वो वेबसाइट है एनओसीजी का, और इस पर आप क्लिक करिएगा तो आपको मिल जाएगा all India Sainik School admission counselling, यानी कि aissee। यानी ये जो वेबसाइट है, इसी वेबसाइट के अंदर में आपको सारा डिटेल मिलने वाला है। सबसे पहले तो आप अगर यहाँ पर न्यूज़ देखिएगा तो यहाँ पर आपको शो हो रहा है कि ROUND 1 का जो Result है वो आ चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ आपको कैसे पता चलेगा। यहाँ पर ये जो तीन लाइन दिख रही है इसको क्लिक करिएगा। यहाँ पर देखिए काउंसलिंग प्रोसेस करके लिखा हुआ है। ये काउंसलिंग प्रोसेस में क्लिक करने पे दो ऑप्शन आ रहे हैं। सबसे पहले तो आप काउंसलिंग शेड्यूल करिए, उसके बाद नीचे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, उस पर एक सेपरेट वीडियो मैं अभी अपलोड कर दूंगा, तो उसको आप चैनल पे देख लीजिएगा। पर सबसे पहले काउंसलिंग शेड्यूल पे क्लिक करके अपन को देखना है कि भाई साहब Result कब आया है और कब तक रहेगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि पहला चीज तो यार रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग डेट तो स्टार्ट हो चुका था 6 मार्च के, यहाँ पर लिखा हुआ है 6 मार्च से। उसके बाद रजिस्ट्रेशन जो था वो खत्म हो गया था 13 मार्च को, तो यहाँ तक तो कोई डाउट था नहीं क्योंकि ये हमने कर रखा है कंप्लीट। अब आता है Result की बारी, और Result लॉन्च हुआ है 17 तारीख को, यानी कि 17 मार्च को रात को 10 बजे। ये लोग पता नहीं रात को ही रिलीज करते हैं, मे भी इस वजह से रात को रिलीज करते हैं कि कम लोगों को आइडिया रहेगा कि Result आया है तो सर्वर क्रैश ना हो, मे भी इस वजह से ये लोग रात को ही रिलीज करते हैं Result को भी, और अभी ये जो ROUND 1 का Result है उसको भी, और Sainik School का जो एग्जाम का Result था वो भी इन्होंने शायद रात को ही लॉन्च किया था। Last date for accepted allotted school, यहाँ पर देखो लास्ट डेट बता रखा है, जो आपको ध्यान देने वाली बात है, जो कि है 21 मार्च, जो कि बहुत ज्यादा गैप नहीं है क्योंकि अभी कुछ दिन के अंदर में 21 मार्च आ जाएगा। मतलब 17 मार्च को Result है, 17 के 18 ही मान लीजिए, रात को 10 बजे आया है तो 18, 19, 20, 21, 4 दिन का टाइम है, और उसमें भी 21 को 12 बजे से पहले पहले। उससे यानी कि आपको क्या करना है कि भैया इस पीरियड के अंदर अंदर में आपको अपना डिसीजन ले लेना है कि आप ROUND 1 में हाँ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर आपको सीट नहीं मिला है तब तो कोई बात ही नहीं है, ये वीडियो आप बंद कर सकते हो। लेकिन अगर आपको सीट मिला है तो आपको ध्यान रखना है कि भाई साहब अगर सीट मिला है तो क्या मैं आगे फॉरवर्ड मूव करूं या ना करूं, ये डिसीजन लेने के लिए आपको 3-4 दिन का टाइम दिया गया है। इसके बाद क्या होगा, जैसे ही मान लो फॉर एग्जांपल आपको सीट मिल चुकी है, ROUND 1 में आपको मिल गया Sainik School बालाचाडी मिल गया मान लो, या फिर Sainik School अंबिकापुर मिल गया। Sainik School अंबिकापुर मिला, आपने आपके पास नीचे एक ऑप्शन आएगा, मैं खोल के दिखाऊंगा कैसा दिखता है।
तो वहाँ पर ऑप्शन में आपको एक्सेप्ट करना है। अगर आपने एक्सेप्ट किया तो एक्सेप्ट करने के बाद आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और मेडिकल में जो बुलाया जाएगा तो वहाँ पर आपको अपना मेडिकल चेकअप करवाना है, साथ ही साथ में आपको अपने डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कराना है, आपको सारे डॉक्यूमेंट्स शो करने पड़ेंगे। वो लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स के लिए अगली वीडियो अभी तुरंत आ जाएगी कुछ टाइम की देर में ही, तो वहाँ पर आप एक काम कर लीजिए, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वो वीडियो मिस मत हो। यहाँ पर देखिए वेरिफिकेशन जो लिखा हुआ है इसके लिए टाइम दे रखा है 20 मार्च से लेकर 4 अप्रैल, तो ये काफी लंबा टाइम दिया है। इस पीरियड में आपको क्या करना है, आपको Sainik School के साइड से जिसमें भी आपका सिलेक्शन हुआ है वहां से कॉल आएगा या ईमेल आएगा या एसएमएस आएगा, जहां पर वो आपको डेट्स बता देंगे कि भैया मेडिकल कहाँ पर कराने के लिए जाना है, किस एड्रेस पे कितने बजे जाना है, वेरिफिकेशन के लिए कब आना है, वो सारा डिटेल Sainik School वाले दे देंगे जिसमें आपका सिलेक्शन हुआ है। जैसे Sainik School अंबिकापुर में आप सेलेक्ट हुए हो तो Sainik School अंबिकापुर से आपको कॉल आएगा। लेकिन ध्यान रखने वाली बात यह है कि कभी कभार Sainik School वाले आपको कॉन्टैक्ट नहीं कर पाते हैं, वो ट्राई करते हैं पर कई बार होता है कि किसी नेटवर्क इशू की वजह से मान लो बात नहीं हो पाई, तो आपकी ड्यूटी बनती है कि आप बार बार Sainik School जिसमें भी आपका सिलेक्शन हुआ है उसके वेबसाइट पे जाके चेक करते रहें। आप वहां पर, अब मैं तो कहूंगा कि पर्सनली आप एक बार जाओ, आप जैसे ही आपका सिलेक्शन कंफर्म हो गया ना 20 मार्च के बाद किसी भी दिन, मतलब 21, 22, 23, 24, 25, कभी भी जितना जल्दी जल्दी हो सके आप उस Sainik School को विजिट करो और वहां पर ऑफिशियली बात करके आओ कि भैया रजिस्टर कब दिखाना कब है मेडिकल और कब आपको वो कराना है, मतलब आपका वेरिफिकेशन कराना है डॉक्यूमेंट्स का। तो ये सारा डिटेल्स आपको मेरे हिसाब से स्कूल में जाके करना चाहिए। बट अगर उधर से कॉल आ जाता है या एसएमएस आ जाता है तब तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। Last date of reporting allotted Sainik School with all documents, तो आखिरी डेट जिसमें आप दिखा के वेरीफाई करवा सकते हो डॉक्यूमेंट वो 4 अप्रैल है। यानी कि 4 अप्रैल के बाद आपने अगर 4 अप्रैल तक नहीं शो किया आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं तो ये समझ लो कि भैया आपका सिलेक्शन खत्म होने वाला है, आपको कुछ नहीं मिलेगा। ऑल दो आपके मार्क्स के हिसाब से आपका सिलेक्शन हो गया था पर एडमिशन नहीं मिलेगा। तो I think आप लोगों को ये चीज़ तो समझ आ चुकी होगी। इसके बाद अगर मैं आपको साइन इन करके दिखा देता हूँ एक मेरे स्टूडेंट का कि किस तरीके से आपको पता चलेगा कि आपके Result में क्या हुआ है। आप यहाँ पर वापस से बैक करिएगा तो यहाँ पर होम आ जाएगा जो एक्चुअल वेबसाइट था। इसमें देखिएगा यहाँ पर ये साइन इन का ऑप्शन दिया हुआ है, तो साइन इन वाले में ऑप्शन में आप जाइएगा तो नीचे यहाँ पर देखिए यूजर नेम और पासवर्ड आ रहा है। यूजर नेम में आपका एप्लीकेशन नंबर डालना है और पासवर्ड में आपका जो पासवर्ड है वो डालना है। यहाँ पर पासवर्ड ऑलरेडी सेव्ड है इसलिए डला हुआ है, आप अपना पासवर्ड डाल लीजिएगा। जैसे ही आप साइन इन करिएगा तो साइन इन करते ही आपका ये वाला आ, खुल जाएगा आपका आ, पेज। इस पेज में आप देखिए जो मेरे स्टूडेंट है उस स्टूडेंट के प्रोफाइल, चॉइस फिलिंग और Result यहाँ पर लेफ्ट साइड में लिखा हुआ है। कैंडिडेट Result पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पर ये Result आएगा, है ना। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, जैसे कैंडिडेट Result पे क्लिक किया, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है dear student no school has been allotted to you in this round as per your field choices, यानी कि मेरे इस स्टूडेंट को ROUND 1 में कोई भी Sainik School का सीट नहीं मिला हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है ऊपर में। पर मान लो अगर आपको सीट मिला होता तो आपके यहाँ पर लिखा रहेगा कि यहाँ नीचे साइड में कि कौन से Sainik School में आपको सीट मिला है, और उसमें नीचे में एक ऑप्शन देगा छोटा सा, ऐसा कुछ लिखा रहेगा एक्सेप्ट, क्या लिखा रहेगा, एक्सेप्ट या फिर नॉट एक्सेप्ट। तो आप एक्सेप्ट कर लीजिए अगर आपको वो सीट चाहिए, और अगर नहीं चाहिए तो उसको रिजेक्ट कर दीजिए। इसकी सारी डिटेल्स पे एक और सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें मैं पूरा डिटेल समझाऊंगा प्रॉपरली कि मतलब क्या है, एक्सेप्ट करने का मतलब क्या है, एग्जिट करने का मतलब क्या है, ये सारा चीज मैं समझाऊंगा। तो फिलहाल ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये था कि आपको एक आइडिया मिल गया कि भाई Result आ गया है, चेक कर लो, खत्म बात। बाकी डिटेल्स के लिए अभी सेपरेट वीडियो में प्रॉपर अच्छे से पूरे पीडीएफ के साथ बना के डाल दूंगा, ठीक है। तो I think आपको सब चीजें समझ आ गई होंगी। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।